अनवांटेड हेयर्स को क्लीन करने के लिए अभी तक आपने इस तरह का ट्रीटमेंट नहीं किया होगा। इसके आगे आप वैक्सिंग या रेजर भूल जाएंगी। जब आप इसे लगाएंगी आपकी स्किन पे जितना भी हेयर्स होगा वो धीरे धीरे निकलने लगेगा। उसका जड़ इतना ज़्यादा वीक हो जाएगा कि बाल इतना आराम से निकलेगा, आपको खुद यकीन नहीं होगा। अगर आप इसके बारे में जानना चाहती हैं तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं, देख लेते हैं। hello everyone, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्किन का खूब सारा ध्यान रख रहे होंगे। क्या आप भी अपने अनवांटेड हेयर्स, facial hair से परेशान हैं? तो आप इसे लगाना शुरू करिए। आपके स्किन के जो बाल है वो धीरे धीरे साफ होने लगेगा और आपका स्किन इतना ज़्यादा ब्राइट हो जाएगा, इतना क्लियर, इतना साफ हो जाएगा कि जैसे लगेगा कि आपकी स्किन पे कभी बाल था ही नहीं। और इसकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये बालों के ग्रोथ को भी रोकता है। इस तरह का रेमेडी अभी तक किसी ने शेयर भी नहीं किया होगा, तो ध्यान से देख लीजिएगा, आपके काम आ सकता है। इसे बनाने के लिए किन किन चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी और प्रोसेस क्या है, लगाना कैसे है, वीक में कितनी बार लगाना है, ये पूरी जानकारी आगे आपको देने वाली हूँ, तो बने रहिएगा। हम यहाँ पे जो भी इंग्रेडिएंट ले रहे हैं इसमें से आपको कुछ भी स्किप नहीं करना है। सबसे पहले आपको क्या लेना है, तो देखिए आप लोग यहाँ पर मैं क्या ली हूँ, एक स्पून भर के हम यहाँ पे ले रहे हैं गुड़ का पाउडर, ठीक है, जो गुड़ हम खाने में यूज करते हैं, ये मार्केट वाला पाउडर है। आपको मार्केट में इस तरीके का पाउडर मिल जाएगा गुड़ का। अगर आपके पास बड़ा साइज का जो पत्थर होता है, मतलब कि बड़ा साइज में होता है, उसका भी प्रयोग कर सकती हैं, लेकिन अगर पाउडर लेना चाहती हैं तो मार्केट में आपको मिलेगा। एक स्पून हम यहाँ पे गुड़ का पाउडर लिए हैं जो कि हमारे स्किन के बाल को हटा देता है और उसके ग्रोथ को भी स्टॉप करता है। तो हम यहाँ पे एक स्पून गुड़ का पाउडर लिए हैं, प्लस यहाँ पे आधा स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा ही है बेसन, जो कि चने का दाल का आटा होता है, ठीक है, यानी कि बेसन हम यहाँ पे ले रहे हैं, जिसका कि पकोड़ा आप सभी के घर बनता होगा, कढ़ी बनता होगा और मोस्टली सभी के किचन में इजीली मिल जाएगा। अब यहाँ पे जो गुड़ का पाउडर हम लिए हैं बहुत सारे लोगों के पास नहीं होगा, डियर परेशान मत होइए, आप सिंपल गुड़ भी यहाँ पे ले सकती हैं। अच्छे से मैश कर लीजिएगा, थोड़ा हार्ड है तो कद्दूकस कर लीजिएगा, आराम से आपको पाउडर मिल जाएगा। इसमें हम थोड़ा सा ही हल्दी पाउडर लिए हैं जो कि एंटीसेप्टिक गुणों से भरपूर होता है। हल्दी हमारे स्किन को ब्राइट करता है और इसकी सबसे बड़ी खासियत ये है ना कि जब बाल निकलता है तो वहाँ पे एक भी दाना नहीं निकलने देता है। हल्दी में बहुत सारे गुण होते हैं जो कि ओवरऑल हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो यहाँ पे आपको चुटकी भर हल्दी लेना है, मसाला वाला हल्दी मत लीजिएगा क्योंकि उसमें होता है कलर जो कि स्किन को पीला कर देता है।
या तो आप वाइट टर्मरिक ले सकती हैं या तो जो गांठ वाला हल्दी आता है उसका प्रयोग कर सकती हैं, दोनों में से कोई भी ले लीजिएगा। यहाँ पे चौथी चीज़ जो हम ले रहे हैं वो है टमाटर का पल्प, यानी टोमेटो पल्प हम यहाँ पे ले रहे हैं। देखिए उसका रस तो हमें चाहिए, साथ में उसका पल्प भी चाहिए। टमाटर में स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज होता है और सबसे बड़ी समस्या हमारे साथ क्या होता है कि जब हम अपने फेस पे थ्रेडिंग करते हैं, रेजर करते हैं, वैक्स कराते हैं या तो अलग से कोई भी ट्रीटमेंट करते हैं तो हमारा स्किन बहुत ज़्यादा काला पड़ने लगता है, काला दिखने लगता है, स्किन अजीब सा हो जाता है। तो टमाटर आपके स्किन को ब्राइट करेगा, आपके फेस पे जो दाग धब्बे हैं वो भी धीरे धीरे लाइट होने लगेंगे। तो आपने यहाँ पे करीब दो से तीन स्पून भर के टमाटर का रस इसमें डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसे लगाने का प्रोसेस क्या है तो भी हम देख लेते हैं। अब यहाँ पे दूसरी तैयारी भी हम कर ले रहे हैं। देखिए facial hair को हटाने के लिए बहुत सारा ट्रीटमेंट मैं आप सभी के साथ शेयर कर चुकी हूँ और सारा घरेलू है, आपकी स्किन को नुकसान भी नहीं करता है और आराम से बाल हट जाता है। लेकिन आप सभी का एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है कि हमारे फेस पे काम नहीं करता है। मैं बहुत सारा उपाय कर चुकी हूँ, बहुत सारा घरेलू face pack लगा ली हूँ, काम नहीं कर रहा है। तो डियर देखिए, हो सकता है कि आपको पीसीओडी की समस्या हो या तो आप अपने फेस पे रेजर करती हो, थ्रेडिंग करती हो, तो इस केस में एक आध बार लगाएंगी बाल नहीं निकलेगा, मैं इतना बोल दे रही हूँ। वही आप लोग कमेंट करते हैं, एक बार कोई भी रेमेडी लगा लेते हैं और फिर उसका रिजल्ट नहीं मिलता है तो आप लोग कमेंट करना शुरू कर देते हैं। तो ये थोड़ा सा प्रोसेस वाला है, लंबे समय तक आपको इस पे मेहनत करना पड़ेगा, तभी जाके आपके चेहरे के जो बाल है वो आराम से हट जाएगा, परमानेंटली साफ हो जाएगा। हम यहाँ पे एक क्लीन बाउल लिए हैं और बाउल में हम थोड़ा सा हल्दी ले रहे हैं, जो कि ये गांठ वाला हल्दी है जो आपको मार्केट में मिलेगा, गांठ का हल्दी। उसका पाउडर भी आप घर पे बनाकर स्टोर कर सकती हैं। चुटकी भर हल्दी लिए हैं और इसमें हम आधा स्पून डाले हैं शहद, जो कि शहद हमारे स्किन को ब्राइट करता है, टाइट करता है और ये चिपचिपा होने के नाते हमारे फेस पे जब लगाते हैं ना तो चिपक जाता है और अनचाहे बालों को साथ में लेके निकलता है। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा शहद लिए हैं, आधा स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा है। अब यहाँ पे देखिए हम दोनों रेमेडी में, हम यहाँ पे दो तरह का घरेलू रेमेडी आप सभी के साथ शेयर कर रहे हैं और दोनों रेमेडी में हम टमाटर का रस का यूज कर रहे हैं, यानी कि टमाटर का पल्प। टमाटर के फायदे मैं आगे आप लोग को बता दी हूँ कि कितना फायदेमंद है हमारे स्किन के लिए। तो यहाँ पे करीब एक से डेढ़ स्पून हम टमाटर का पल्प लिए हैं। आगे मैं आपको लाइव रिजल्ट भी दिखा चुकी हूँ कि बाल जो था पैर के कितने आराम से निकल गया है। तो ध्यान से देख लीजिए, हो सकता है कि बहुत सारा ट्रीटमेंट करने के बाद आपके स्किन से बाल नहीं निकला हो, लेकिन ये रेमेडी काम कर दे, बाल आराम से हट जाए, तो ध्यान से देख लीजिएगा।
एक स्पून भर के हम टमाटर का पल्प लिए हैं और इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें एक ऐसी चीज़ हम और मिक्स करने वाले हैं, एक चीज़ नहीं दो चीज़ ऐसी जाएगी जो कि हमारे बाल को इंस्टेंट क्लीन करता है, नेचुरल वैक्स होता है और स्किन को बिना नुकसान पहुंचाए, बिना दर्द के बाल को ये हटा देता है, चाहे कितना भी हार्ड हेयर्स हो। हम यहाँ पे करीब डेढ़ से दो स्पून लिए हैं पिसी हुई चीनी का पाउडर। खड़ा चीनी आप यहाँ पे मत लीजिएगा, शुगर पाउडर आपको लेना है। चीनी का पाउडर बनाकर आप स्टोर कर सकती हैं मेरी तरह। मैं अपने फेस के अनचाहे बालों को साफ करने के लिए हाथ पैर के इसी तरह का घरेलू रेमेडी लगाती हूँ, तो इसके वजह से मैं चीनी का पाउडर बना करके रखी हूँ और जो मैं यूज करती हूँ वही आप लोग के साथ में शेयर भी कर देती हूँ। तो हम यहाँ पे करीब डेढ़ से दो स्पून पिसी हुई चीनी लिए हैं जो कि हमारे स्किन को ब्राइट करता है, इसमें नेचुरल वैक्स होता है और साथ में ये हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। अगर आप बार बार सलून जाती हैं और पसंद तो नहीं है क्योंकि उसमें काफ़ी ज़्यादा पेन होता है, दर्द होता है, पैसा भी लगता है, टाइम भी देना पड़ता है, लेकिन मजबूरी है, जाना तो पड़ेगा अनचाहे बालों को साफ करने के लिए। तो अगर बार बार सलून जाती हैं तो जाना बंद कर दीजिए, बस थोड़ा सा वन मंथ, मेरे कहने पे वन मंथ आप मेहनत कर लीजिए अपने घर में रह करके। अगर आपका काम ऐसा है कि रेगुलर बेस पे आपको बाहर जाना है या तो आपको रोज़ मेकअप करना है, मतलब आपका काम ऐसा है, तो फिर आप अपने फेस पे रेजर या थ्रेडिंग करा सकती हैं। लेकिन आप घर में रहती हैं, एक हाउस वाइफ हैं, ठीक है, तो आप सिर्फ एक महीना अपने घर में रह के मेहनत कर लीजिए। उसके बाद देखिए महीना दिन के बाद आपके फेस के जो बाल है कैसे साफ हो रहा है। ये कोई फास्ट रिजल्ट नहीं देगा, थोड़ा स्लो काम करता है, लेकिन परमानेंटली बाल को हटा देता है। तो कर लीजिए एक महीना। अब इसमें हम जो ले रहे हैं फ्रेंड वो है कोलगेट। थोड़ा सा मतलब आधा स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा ही था, मतलब कि जितना आप दो बार करने में यूज करती हैं कोलगेट उतना हम यहाँ पे कोलगेट लिए हैं, जो कि व्हाइट वाला कोलगेट आपको लेना है, दूसरा कोई कोलगेट मत लीजिएगा। एक मेरी डियर का कमेंट आया था कि दीदी मेरे पास व्हाइट कोलगेट नहीं है, क्या मैं रेड वाला ले सकती हूँ? तो जी नहीं, आपको रेड वाला नहीं लेना है, व्हाइट कोलगेट ही लेना है, जो कि आप ब्रश करने में यूज करती हैं और किसी भी किराना शॉप पे आपको मिल जाएगा। तो व्हाइट कोलगेट का ही प्रयोग किया करिए। हर एक रेमेडी में मैं आप लोग को यही बताती हूँ कि व्हाइट कोलगेट लेना है। और एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा कि ज़्यादातर face pack में, होम रेमेडी में मैं कोलगेट का यूज करती हूँ और पिसी हुई चीनी का, तो उसका रीज़न ये है कि ये बाल को हटा देता है परमानेंटली, हमेशा के लिए बाल को ये ख़त्म कर देता है। अब इसे लगाना कैसे है, दोनों रेमेडी बन के रेडी हो गया है। और ये जो कोलगेट वाला है ना, फास्ट रिजल्ट देता है, चाहे आपके हाथ पैर पे कितने बाल हो, कितने घने मोटे बाल हो, उस पर भी ये काम करेगा। और साथ में आपके फेस पे बाल है, हाथ पैर पे काफ़ी ज़्यादा हेयर्स है, आप कहीं भी इसे लगा सकती हैं। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपके स्किन को ये नुकसान करेगा। चलिए देख लेते हैं लगाना कैसे है। तो अभी आप लोग ग्रोथ देख सकते हैं, इक्का दुक्का बाल है लेकिन काफ़ी साइज में बड़ा है, कितना मतलब ज़्यादा ही कुछ हेयर्स की प्रॉब्लम हुई है इस बार। लेकिन एक चीज़ आप नोटिस करिए कि बहुत ज़्यादा घना नहीं है, मतलब कि बहुत दूर दूर पे इक्का दुक्का बाल निकला है। तो मैं इस तरह का ट्रीटमेंट करती हूँ ना, उसके वजह से जो बाल की ग्रोथ है काफ़ी हद तक कम हो गई है। आप खुद नोटिस करके देख लीजिए, बाल आता है लेकिन बहुत कम आता है, उसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। और जो दोबारा से हेयर्स निकलता है उसमें कोई जान नहीं होता है, वो आराम से निकल जाता है। कोई भी घरेलू रेमेडी लगाएंगी और थोड़ा सा छोड़ देंगी, मसाज करके रिमूव करेंगी, वो क्लीन हो जाएगा। तो इसमें कोई जान नहीं है, आराम से अभी ये क्लीन हो जाएगा सिर्फ 10 से 15 मिनट में। अभी आगे आप लोग को रिजल्ट भी दिखाऊंगी, बने रहिएगा। और ये वीडियो आप लोग को थोड़ा सा भी पसंद आता है तो एक लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है कि अच्छे से स्किन को पोंछ लेना है, ठीक है। और पोंछ के पानी को सुखा लीजिएगा, क्योंकि स्किन हमें बिल्कुल ड्राई चाहिए। अच्छे से स्किन साफ होना चाहिए, कोई क्रीम कोई ऑयल नहीं होना चाहिए, तब बाल नहीं निकलेगा। स्किन ड्राई रहे और बिल्कुल सूखा हुआ होना चाहिए। उसके बाद से इस सलूशन को लेना है और लेकर इस तरीके से पतला लेयर में लगा लेना है। वैसे काफ़ी ज़्यादा पतला भी है तो आप इसे इस तरीके से अपने फेस पे भी लगा सकती हैं। लगाकर आपको 15 मिनट के लिए छोड़ देना है। कम से कम 15 मिनट के लिए टाइम है तो आधा घंटा के लिए भी छोड़ दीजिएगा। अपर लिप पे लगा रही हैं तो कम से कम आधा घंटा के लिए छोड़िएगा, इस तरीके से पतला लेयर में लगा करके। उसके बाद आपको क्या करना है, छोड़ने के बाद क्लीन कैसे करना है और वीक में कितनी बार लगाना है। तो देखिए डियर, वीक में आपको सिर्फ एक बार लगाना है। बाल के ग्रोथ के हिसाब से आप लगा सकती हैं। बहुत ज़्यादा हेयर्स है, मोटे तीखे बाल है तो आपको यहाँ पे वीक में दो बार लगाना है, लेकिन एक बार में दो बार में बाल नहीं हटेगा। कंटिन्यू मेहनत करेंगी, रेगुलर बेस पे लगाएंगी वीक में 2 से 3 बार, तो धीरे धीरे जो बाल है ना उसका जड़ वीक होने लगेगा, वो जड़ से निकलने लगेगा। उसका जड़ इतना ज़्यादा कमज़ोर हो जाएगा कि बाल आराम से हट जाएगा। तो लो जी, अभी मैं क्लीन करके आप लोग को दिखा दे रही हूँ, रिजल्ट आप सभी के सामने है। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत सारे लोगों को यहाँ पे अब विश्वास ही नहीं होगा, उनको यकीन नहीं होता है कि ये काम करेगा, उनको लगता है कि फालतू टाइम पास है। तो आप यूज करिए, लगाइए, उसके बाद आपको खुद पता चल जाएगा कि ये टाइम पास है, फालतू है कि बकवास है। आप लोग कमेंट जो करते हैं ना कि बकवास है, तो ठीक है भाई, आपके पास नहीं टाइम है मत करिए। आपके पास बहुत सारा पैसा है, पार्लर में जाकर दीजिए, टाइम है, जाइए, कोई बात नहीं। लेकिन बहुत सारी मेरी प्यारी प्यारी फैमिली हैं, मेरी बहनें हैं जो कि मेरी घरेलू रेमेडी को यूज करती हैं, लगाती हैं और उनको मनचाहा रिजल्ट भी मिलता है।
तो दो तरह का ट्रीटमेंट आप सभी के साथ में शेयर की हूँ, दोनों बेस्ट है। जो गुण वाला पेस्ट था यानी कि face pack, उसे आपको वीक में दो से तीन बार लगाना है और इस सोल्यूशन को आपको एक बार लगाना है। कंटिन्यू आप कर लीजिए पंद्रह से बीस दिन, उसके बाद से कमेंट करके बताएंगी आप खुद ही कि बहुत अच्छा रेमेडी आपने शेयर किया था। तो इस तरह का वीडियो इस चैनल पे रेगुलर बेस पे शेयर होता रहता है। आप लोग को मेरी वीडियो कैसी लगती है और कहां-कहां से आप लोग मेरे वीडियो को देखते हैं कमेंट करके ज़रूर बताया करिए। आप लोग कमेंट भी नहीं करते हैं, वीडियो को लाइक भी नहीं करते हैं। रेमेडी का फ़ायदा उठा लेंगे लेकिन कमेंट नहीं करेंगे। बहुत सारे लोग मेरे होम रेमेडी को पसंद करते हैं, यूज करते हैं, पर बहुत ज़्यादा कंजूसी भी करते हैं, वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। तो प्लीज़ लाइक किया करिए, बहुत मेहनत लगता है। दोनों रेमेडी आप लोग देख रहे हैं कितना अच्छा है बना है, दोनों का कलर। दोनों में से जो आपको पसंद आया हो, बनाना इजी हो, आसान हो, आप उसे लगाइएगा, बहुत बेहतरीन काम करेगा। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हुए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे देखना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा अपने रिश्तेदारों में, अपने फैमिली में। इस तरह का वीडियो इस चैनल पे रेगुलर बेस पे शेयर होता रहता है। तो न्यू है तो भाई सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा, पैसा नहीं लगता है। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।